Hello and welcome to my YouTube channel universal learning hub. तो जैसा कि आपको पता है, इससे पहले वीडियो में हमने गंगा के इंपॉर्टेंट चीज़ें, फैक्ट्स वो सब डिस्कस किए थे और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं tributaries ऑफ Ganga River। और इस मैप की जो हेल्प से मैंने पिछले वीडियो में आपको समझाया था, लेफ्ट बैंक और राइट बैंक tributaries का आइडिया दिया था आपको, क्यों क्योंकि जो ऊपर से यहाँ के से गंगा को जो ज्वाइन करिए वो लेफ्ट बैंक tributaries है और जो यहाँ से ज्वाइन करिए वो है राइट बैंक tributaries. तो ये मैंने आइडिया आपको पिछले वीडियो में दिया है, वीडियो मेरी चैनल पे अवेलेबल है और आपको वो वीडियो देखना होगा तो चैनल पे जाके उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करेंगे आज Ganga River की tributaries को डिटेल में डिस्कस करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम tributaries ऑफ Ganga River में राइट बैंक tributaries की। तो सबसे पहले आपको कोर्स होगा गंगा का, वो कुछ इस तरह से है। तो राइट बैंक tributaries यानी जो यहाँ से ज्वाइन करती है, तो इसमें सबसे पहले जो इसको ज्वाइन करेगा वो है यमुना। यमुना सबसे लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की, ये आपको याद रखना होगा। तो यमुना का सोर्स कहाँ है, वो है यमुनोत्री ग्लेशियर। ये कहाँ पे पड़ता है, ये है बंदर पंच रेंज जो है उत्तराखंड में, वहाँ से ही ये इसका सोर्स है। तो गंगा जो है इस यो यमुना है, सॉरी यमुना की लेंथ जो है टोटल खुद वो है 1376 किलोमीटर और ये जो है longest west most western most tributary है गंगा की, यानी आप कह सकते हैं ये लार्ज लॉन्गेस्ट वो जो है ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी वो भी कौन है, यमुना ही है। तो यमुना गंगा को ज्वाइन करती है कहाँ पे, इलाहाबाद के प्लेस पे। आपको बता दें यमुना जो रिवर है कुछ इस तरह से वो भी फ्लो करते हैं। तो यमुना के भी tributaries है, तो जो राइट में है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी जो यमुना की है वो है चंबल, सिंध, बिटवा और कैन। और जो दूसरी साइड यानी लेफ्ट साइड से यमुना को ज्वाइन करती है यानी लेफ्ट बैंक tributaries, उसमें आते हैं हिंडन, रिंड, सेंगर और वरुणा। तो ये है tributaries यमुना की। तो यमुना जो है आपने यमुना की ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखी। आगे बात करेंगे हम ट्रिब्यूटरी नंबर सेकंड, वो है सोन। जी हाँ, ये भी एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। तो सोन का सोर्स क्या है, वो है अमरकंटक प्लेटू, वो कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में। सोन की लेंथ की बात करें तो वो है 784 किलोमीटर्स और ये गंगा को ज्वाइन करता है आरा, जो कि वेस्ट ऑफ पटना में एक प्लेस है, यानी पटना में वो आरा एक प्लेस है, तो वहाँ पे ही गंगा को ज्वाइन करता है कौन, सोन रिवर। नेक्स्ट ट्रिब्यूटरी की बात करेंगे तो वो है दामोदर। जी हाँ, दामोदर की बात करेंगे, दामोदर का सोर्स क्या है, दामोदर रिवर का सोर्स है छोटा नागपुर प्लेटू, चंडवा लिथिहार जो कि झारखंड में एक प्लेस है, वहाँ पे इसका सोर्स है। दामोदर की लेंथ है वो है nine hundred five hundred ninety two kilometres. ये गंगा को ज्वाइन कहाँ करता है, हुगली में। आपको पता है हुगली कहाँ पे है, हुगली एक रिवर है वेस्ट बंगाल में, इसीलिए मैंने आपको पहले कहा था दामोदर जो है वो डिस्ट्रीब्यूटरी है गंगा की, यानी ये पहले हुगली रिवर को ज्वाइन करती है और हुगली रिवर जो है गंगा से मिलती है, तो ये जो है वेस्ट बंगाल में इसको ज्वाइन करती है। तो दामोदर की एक ट्रिब्यूटरी जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे है मेंशन करना वो है बराकल। चलिए नेक्स्ट राइट ट्रिब्यूटरी की बात करेंगे, वो है हुगली। हुगली का सोर्स क्या है, वो है गिरिया मुर्शिदाबाद। लेंथ है हुगली की वो है 260 किलोमीटर्स। और आपको बता दें ये जो है एक आर्म की तरफ है, जो गंगा जब वेस्ट बंगाल में जो फ्लो करती है तो वहाँ पे एक आर्म के शेप में ही ये जो है हुगली वो गंगा के साथ जो है फ्लो करती है वेस्ट बंगाल स्टेट में। नेक्स्ट जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है वो है मेघना। मेघना की बात करेंगे, मेघना कैसे बना है? मेघना खुद बना है जब सुरमा और कुशियारा रिवर जो ओरिजिनेट हुआ है hill regions of eastern India में, वो जब मिलते हैं तो उन्होंने बनाया मेघना रिवर। इसको मेघना रिवर को कहा जाता है बाराक, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया साइड है, वहाँ पे इसको बाराक कहा जाता है। और ये वन ऑफ द मेजर जो तीन रिवर्स है इंडिया के जो कि गंगा डेल्टा बनाती है, तो उनमें मेघना भी एक है। जी हाँ, तो चलिए नेक्स्ट हम करेंगे राइट बैंक ट्रिब्यूटरी के बाद, वो है padma. Padma जो है वो एक मेन रिवर है बांग्लादेश का, और जैसा कि हमने अभी डिस्कस भी किया है, जब गंगा पद जो है बांग्लादेश में एंटर होती है तो वहाँ पे उसका नाम भी padma है। तो ये एक मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी है Ganga river की padma भी। तो ये जो है पद-, padma ये साउथ ईस्ट फ्लो करती है 120 किलोमीटर्स इसके जब ये मेघना रिवर से मिलती है तब तक, और फाइनली जो है ये मेघना रिवर से कहाँ पे मिलती है, बे ऑफ बंगाल के नज़दीक। तो ये है padma की इंफॉर्मेशन। अब हम बात करेंगे लेफ्ट बैंक tributaries की। सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पे महानंदा। महानंदा के सोर्स की बात करें तो वो है पगला जोहरा फॉल्स, जो कि दार्जिलिंग हिल से वेस्ट बंगाल में, वहाँ पे सोर्स है कौन, महानंदा का। महानंदा की लेंथ है वो है 360 किलोमीटर्स और ये गंगा को ज्वाइन करती है कहाँ पे, नवाबगंज जो बांग्लादेश का एक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे। नेक्स्ट बात करेंगे वो है kosi की। kosi की बात करें, इसको सप्तकोशी भी कहा जाता है क्योंकि इसके जो है kosi के खुद 7 अपर tributaries है। लेंथ क्या है kosi की, वो है 720 किलोमीटर्स और ये गंगा को ज्वाइन करते हैं कहाँ पे, कुर्सिला, जो कि कटिहार डिस्ट्रिक्ट है। कुर्सिला वहाँ पे एक प्लेस है जो कि बिहार स्टेट में आता है। इसको क्या कहा जाता है, सौरव बेंग बिहार। इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
तो चलिए अब हम बात करेंगे एक और इम्पोर्टेंट जो है लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी गंगा की, वो है gandak. gandak कहाँ पे निकलती है? नेपाल जो है नेपाल हिमालय है, वहाँ पे जो धो धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट का प्लेस है उन्हीं के बीच में एक ग्लेशियर है जिसका नाम है हुबाइन हिमल ग्लेशियर। तो वहाँ से सोर्स है gandak का। आपको बता दें gandak की टोटल लेंथ है वो है 630 किलोमीटर्स। gandak के और भी कुछ नाम है जैसे कि नारायणी है और गंडकी रिवर है, और ये जो है मेजर रिवर है नेपाल का। gandak रिवर फॉर्म होता है जब काली और त्रिशूली रिवर जो कि नेपाल में राइज होते हैं वो जब मिलते हैं तो वो बनाते हैं gandak रिवर, जो कि फाइनली एक ट्रिब्यूटरी बन जाती है किसकी? गंगा की। नेक्स्ट की बात करेंगे वो है ghagara. ghagara एक और इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरी है गंगा की। ghagara का सोर्स क्या है? वो है मैपचाचुंगा ग्लेशियर। मैपचाचुंगा ग्लेशियर जो कि तिब्बत में है वो है इसका सोर्स। लेंथ क्या है ghagara की? वो है 1080 किलोमीटर्स। ये गंगा को ज्वाइन करता है कहाँ पे? दारीगंज जो कि बिहार में एक प्लेस है वहाँ पे गंगा से मिलता है। इसकी ट्रिब्यूटरी है यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट तीला है, सीती है और बीरी, ये तीन ट्रिब्यूटरीज है किसकी? ghagara की। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे gomti रिवर की। gomti एक और इंपॉर्टेंट लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है गंगा की। gomti का सोर्स है वो है गोमतल यानी पीलीभीत एक की जगह पे गोमतल एक प्लेस है उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट जो है स्टेट में, तो वहीं पे इसका सोर्स है। लेंथ क्या है gomti की? वो है 900 किलोमीटर्स। ये जो है ये गंगा को ज्वाइन करता है गाजीपुर के पास जो कि यूपी की, यूपी में एक प्लेस है। आपको बता दें जो लखनऊ सिटी है, मेन लखनऊ सिटी, वो सिचुएटेड है gomti रिवर पे ही, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट एक और ट्रिब्यूटरी की बात करेंगे वो है रामगंगा। रामगंगा का सोर्स क्या है? वो है नैमिक ग्लेशियर जो कि पूरी गढ़वाल एरिया है उत्तराखंड में, वहाँ पे रामगंगा गंगा को ज्वाइन करती है कहाँ पे? इब्राहिमपुर यूपी यानी उत्तर प्रदेश, इब्राहिमपुर उत्तर प्रदेश में इसको ज्वाइन करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे चंबल की। आपको हमने पहले ही समझाया है मैप के थ्रू कि चंबल जो है वो ट्रिब्यूटरी है यमुना की, वो यमुना को एक्चुअली ज्वाइन करती है कहाँ पे? इतावर एक प्लेस है वहाँ पे, तो फिर यमुना जो है फिर खुद ज्वाइन करता है गंगा को। आपको बता दें चंबल का सोर्स क्या है? वो है जानापाव हाईलैंड जो मध्य प्रदेश है वहाँ पे इसका सोर्स है चंबल का। एक और रिवर जो है फाइनली हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में जो लास्ट है वो है शारदा रिवर। शारदा रिवर का सोर्स सबसे पहले देखें तो वो मिलन ग्लेशियर जो नेपाल में है तो वहाँ पे इसका सोर्स है जहाँ पे इसको गौरी गंगा भी कहा जाता है। आपको बता दें जब ये इंडो नेपाल को जो है क्रॉस करता है तो इसको फिर कहा जाता है काली या चौक रिवर भी। ये ट्रिब्यूटरी किसकी है? शारदा खुद ट्रिब्यूटरी है किसकी? ghaghara रिवर की। तो ghaghara रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है फिर फाइनली? Ganga river की। तो इसी के साथ हमने Ganga river को यहाँ पे कंप्लीट किया है। आई होप जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर की है वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले एक इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.